मंगलवार देर भीषण दर्दनाक हादसा हुआ, जिसमें पाँच लोगों की मौत हो गई। मरने वालों में दो महिला और एक बच्चा शामिल है। यह हादसा कार पर डंपर पलटने से हुआ। हादसे के दौरान कार में छह लोग सवार थे, जिसमें एक की गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे जिसका इलाज अस्पताल में चल रहा है।
देखो भाई गाड़ी हिलत का।
बता दें कि यह हादसा रायबरेली के भदोखर थाने के कुचरिया गाँव के पास प्रयागराज जाने वाले हाईवे पर हुआ। हादसा उस वक्त हुआ जब एक इको स्पोर्ट कार पर सवार दो परिवारों के छह सदस्य रेस्टोरेंट से डिनर करके वापस लौट रहे थे। मुंशीगंज बाईपास के पास आगे चल रहे डंपर को जैसे ही इको स्पोर्ट्स ने ओवरटेक किया, तभी डंपर का टायर फट गया। टायर फटने से फ्लाई एश लदा ट्रक अनियंत्रित होकर इको स्पोर्ट पर पलट गया। ट्रक की बॉडी और उससे बिखरी फ्लाई एश से कार बुरी तरह चकनाचूर हो गई। कार के भीतर पूरा परिवार दब जाने से पाँच लोगों की मौके पर मौत हो गई, जबकि एक बच्चे की जान बचाई जा सकी। लखनऊ प्रयागराज मार्ग पर हुई इस घटना को सुनकर शहर भर का व्यापारी अस्पताल पहुँच गया। बताया जा रहा है कि दुर्घटना का शिकार हुआ एक परिवार यूपी उद्योग व्यापार मंडल के संरक्षक महेंद्र अग्रवाल का है। वहीं दूसरा परिवार समाज सेवी राधा रमन अग्रवाल है। दोनों परिवारों के कुछ सदस्य डिनर करके वापस लौट रहे थे और इसी दौरान हादसे का शिकार हो गए। इस हादसे के बाद दोनों ही परिवारों में मातम का माहौल है। Punjab Kesari टीवी के लिए रायबरेली से शिव के सोनी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।